हेलो फ्रेंट्स बहुत बहुत स्वागत है आपका Remedies Recipes for You में दोस्तो आज मैं आपको एक ऐसे गारगल के बारे में बताऊंगी जिसे यूज करके आप अपने गले की किसी भी प्रकार के infection को दूर कर सकते हैं तो दोस्तो ये है Povidon Iodine Gargal Macberry Gargal ये गारगल एंटी बैक्टेरियल और एंटी वाइरल होता है और ये बिल्कुल सुगर फ्री होता है और 150 ml के बोटल में आता है और ये गारगल 120 रुपए का आता है और ये किसी भी medical shop में आपको आसानी से मिल जाएगा दोस्तो पovidon Gargal या Macberry Gargal का यूज आप गले की खराश, गले में infection, गले में दर्द, आवाज में भारीपन या आवाज का बैठना या फिर गले में जलन, टॉंसिल्स में या फिर मुव में छाले हो तो आप इसका यूज कर सकते हैं Dentist भी दातों की सरजरी के बाद इस Gargal का यूज करने के लिए कहते हैं और इस Gargal में mint का flavor होता है जो गले में ठंडकता प्रदान करता है आप इस Gargal को बच्चों से दूर रखें और इसे डॉक्टर के सलाह के द्वारा ही इसे उपयोग में लाएं तो दोस्तों अब जान लेते हैं कि इस Gargal का यूज हमें कैसे करना है तो देखिए ये है Gargal का syrup और इसे हमें 10 ml तक लेना है और ये है उसका upper part और ये lower part और इसमें एक pipe दिया गया है तो इस pipe के थू ही हमें इस syrup को 10 ml तक लेना है और इसे हमें क्या करना है थोड़ा सा दबाना है प्रेस करना है bottle को और वो automatic उपर वाले chamber पे भर जाएगा तो देखिए 10 ml तक हमें इसे लेना है syrup को तो प्रेस करने के बाद उपर जो है syrup भर जाता है कैप के अंदर तो 10 ml तक हमने इसमें syrup जो है भर लिया है और अब मैं इसका धक्कन खोल करके आपको दिखाती हूँ कि सीरप जो है उपर जितना हमने लिया है 10 ml उतना वहां पर आ चुका है और इस सीरप को आपको direct अपने मुँ में डालना है गले के अंदर नहीं सिर्फ मुँ में भरना है और 30 सेकेंड के लिए आपको गरारा करना है और इस गरारे को आपको 2 से 4 घंडे के अंतराल में रिपीट करना है और ये गारगल बहुत ही effective है गले के किसी भी प्रकार के infection को दूर करने के लिए तो दोस्तो अगर आपको ये information थोड़ा सभी पसंद आया हो तो please वीडियो को एक like जरूर कर दीजेगा और अगर आप मेरे चानल पर नए है तो चानल को subscribe जरूर कर दीजेगा बल आइकन को प्रेस काना ना भूलेगा जिसे मेरे next वीडियो को notification सबसे पहले आप तक पहुंच सके तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद